Why do most people fail in class 11th? And by fail, I don't mean literal fail, but the feeling that हमारी class 11th BARBAAD हो चुकी है। और अगर तुम्हारे अंदर भी ऐसी फीलिंग आ रही है तो प्लीज़ ये वीडियो ध्यान से समझते हुए देखना, क्योंकि हमने लास्ट ईयर के उन वन परसेंट स्टूडेंट से बातचीत की जिन्होंने गिरते गिरते लास्ट में एंड में अपनी class 11th संभाली, जिनका काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ JEE में, neet में और class 12th में। और एग्जैक्टली कैसे तुम अपनी class 11th इस सिचुएशन से बचा सकते हो, यही देखेंगे इस वीडियो में। नेक्स्ट पाँच पॉइंट्स ध्यान से, भले 1.5x पे देखना बट एंड तक देखना।
शिक्षा के साथ padhle seniors को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी।
क्या हाल चाल पढ़ ले गैंग यार, सिर्फ क्लास टेंथ नहीं, इंस्टेड हमने पिछले तीन साल चार साल जो यूट्यूब पे दिए हैं उसकी बदौलत हमने कमाए हैं कुछ स्टूडेंट्स, कुछ होनहार स्टूडेंट्स जो बहुत अच्छा कर रहे हैं अपनी फील्ड में, अलग अलग अपनी क्लास में, अपनी सिचुएशन को कैसे संभाल रहे हैं, ये हमने स्टूडेंट से ही डिस्कस किया जो लास्ट ईयर के वन परसेंट स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 11th अपनी बचाई थी एंड में गूगल मीट पे। अब कई सारे स्टूडेंट्स उनमें से ऐसे थे जिन्होंने 11th बचाई, कई सारे स्टूडेंट्स हमने ये जाना कि 11th एक्चुअली ख़राब हुई कैसे, BARBAAD हुई कैसे, और यही हम देखने वाले हैं नेक्स्ट पाँच पॉइंट्स में, जिसमें सबसे बड़ा reason, reason number one is basis, कि basis were not clear from the starting. हो सकता है कि तुम्हारे भी यही हाल हो। मोल कॉन्सेप्ट का अगर आज भी तुम्हें कोई क्वेश्चन थोड़ा सा घुमाया हुआ क्वेश्चन उठा करके दे दिया जाए और अगर तुम सॉल्व नहीं कर पा रहे हो तो जान जाओ कि बेसिस क्लियर नहीं है। And mole concept is the very basic chapter, the very base of class 11th, 12th and JEE NEET. And then physics में अगर बात करें तो वेक्टर हो गया, जितने भी बेसिक मैथमेटिक्स के टूल्स हैं, Maths में अपने शुरू शुरू के चैप्टर्स, Bio में भी, तो ये सारे चैप्टर्स क्लियर होने चाहिए तुम किसी भी स्ट्रीम से हो। देन सेकंड थिंग जिसके वजह से काफ़ी लोगों का 11th BARBAAD हुआ है और अभी भी हो रहा है, जो तुम्हें रियलाइज तक नहीं हो पा रहा है, वो है टाइम बबल्स। कई सारे लोगों को ये लगता है कि यार पूरा दिन बीत गया बट मैंने आज पूरे दिन में किया क्या, समझ ही नहीं आया। फिर इस तरह एक एक दिन बीतते बीतते पूरा एक मंथ बीत जाता है और तुम बैठ करके सोचते हो कि यार ये पूरा मंथ बीत गया, अब नेक्स्ट दिन नया मंथ आ जाएगा नेक्स्ट डे से, अब मैंने किया क्या, पढ़ा क्या इस पूरे महीने। एंड देन इस तरह करते करते पूरा एक साल बीत जाता है, एंड you realise की class 11th BARBAAD हो चुकी है।
बात तो सही है। <laughs>
एग्जैक्टली वाई? क्योंकि तुम्हें पता नहीं होता और तुम कुछ कुछ टाइम बबल्स में फंस जाते हो, कुछ ऐसे बबल्स जिसमें तुम फंस करके सिर्फ अपना टाइम वेस्ट कर सकते हो। और जब गूगल मीट पे हमने डिस्कस किया, काफ़ी स्टूडेंट से गूगल फॉर्म्स के भी थ्रू पूछा, तो सबने बताया ये तीन major bubbles. Number one, consumerism effect. मतलब आए तो थे तुम क्लास टेंथ के बाद 11th में स्टूडेंट बन के, बट अब बनकर रह गए हो कस्टमर।
This is the hard truth of edtech industry कि तुम्हें कई सारे जगह से लुक्रेटिव ऑफर्स मिलते हैं कि ये बैच ले लो, ये टेस्ट सीरीज ले लो, ये ऑफर ले लो, और उसमें तुम फंस करके एक ऐसे कंज्यूमर, ऐसे कस्टमर बन के रह जाते हो कि तुम्हें खुद नहीं मालूम पड़ पाता है कि तुम्हारे लिए, तुम्हारी पर्सनल जर्नी के लिए क्या बेस्ट है। और अलग अलग जगह पर जा करके नई नई चीज़ें ट्राई कर करके, हर बैच परचेस करके तुम किसी भी एक चीज़ से पैरेलल नहीं चल पाते हो। अगर तुमने स्टार्टिंग से किसी भी एक चीज़, चाहे वो स्कूल हो, कोचिंग हो, या जो भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की बैच यूज़ कर रहे हो, उससे पैरेलली चल रहे होते, रेगुलरली फॉलो कर रहे होते, तो आज ये सिचुएशन ना आती। अब भी टाइम है, कोई एक चीज़ चूज़ कर लो, हर जगह पर टांग मत अड़ाओ। एंड then second चीज़ जहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, वो एक मशहूर शायर ने कहा था, आई मीन थिंकर ने कहा था, solving one book multiple times is hundred x better than solving multiple books just once. यानी एक सोर्स से क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करो और उसको अगर रिपीटेटिवली करोगे, फर्स्ट टाइम लगा रहे हो तो उसको मार्क करो कौन से क्वेश्चन में फंसे, देन सेकंड टाइम रिवीजन के लिए जो मार्क्ड क्वेश्चंस थे जिसमें फंस गए थे उन्हें ही सॉल्व करो। फिर उसके बाद हो सके तो एक अलग से बुकलेट बना लो जिसपे जो क्वेश्चन में बार बार फंस रहे हो उसको नोट कर लो बीच बीच में रिवीजन करने के लिए। तुम फूलो ना कोई भी कॉन्सेप्ट, ये ना करके तुम अलग अलग पब्लिशर्स की अलग अलग बुक्स उठा करके अपना टाइम वेस्ट करते हो सिर्फ और सिर्फ। और मैंने स्टार्ट में भी कहा था कि JEE के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हो, neet के लिए या किसी अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो पूरा टाइम डेडिकेट करते हो साल भर का उसमें, और एंड में आ जाते हैं स्कूल एग्जाम्स, class 11th के फाइनल एग्जाम्स, जिसके लिए तुम्हें सिर्फ एक ऐसी बुक चाहिए जिसमें हो लेटेस्ट कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस जो CBSE ने खुद बोला एग्जाम्स में आएंगे। And the best way to do is कि अगर तुम कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस का Sample Papers लगा लो और इस टाइम पे सबसे इफेक्टिव प्राइस पॉइंट पे और सबसे बेहतरीन Sample Papers जो CBSE के लेटेस्ट प्रैक्टिस पेपर्स पे बेस्ड हैं वो तुम्हें दे रहा है ओसवाल गुरुकुल। सारे सब्जेक्ट, सारे स्ट्रीम्स के Sample Papers अवेलेबल हैं। इस समय खतरनाक ऑफर चल रहा है इनकी हर एक बुक पे। लिंक मैं उस ऑफर की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां डिस्काउंट पे इनके Sample Papers मिल जाएंगे for class 11th and 12th। Now coming back to the video, second point में मैंने बोला कि तुम कई सारे अलग अलग मटेरियल्स पर भटक जाते हो, बट थर्ड चीज जहां तुम बिल्कुल लॉयल हो, बिल्कुल स्टिक्ड हो, वो कई लोग ही करते हैं गलती स्टिक होकर, लॉयल होकर कि नहीं नहीं बंदी वाला नहीं, सब्जेक्ट वाला, सब्जेक्ट से लॉयल हो जाते हैं यार कि तुम एक ही सब्जेक्ट पकड़ करके लगाने लग जाते हो। लिटरली कई लोगों को अगर फिजिक्स अच्छी लग रही है तो सिर्फ दिन से रात फिजिक्स सॉल्व कर रहे हैं, फिजिक्स के दो दो लेक्चर अटेंड कर ले रहे हैं, बिल्कुल बराबर चल रहे हैं टीचर से, या एक लेक्चर आगे चल रहे हैं, बट वहीं दूसरे सब्जेक्ट्स को इग्नोर कर रहे हैं।
And don't ever do that, क्योंकि ये करके तुम अपना ओवरऑल परसेंटेज, अपना ओवरऑल परसेंटाइल खराब कर रहे होते हो। हम इतने एक्सपर्ट नहीं हैं कि हम एक सब्जेक्ट के बेस पे अपनी अच्छी परसेंटाइल बना लेंगे। तो प्लीज़ सभी सब्जेक्ट्स पर फोकस करो, बट साथ साथ याद रखना कि कौन सा ऐसा सेक्शन है जो बिल्कुल अनटच्ड है, उसको एंड में नहीं टच करना है क्योंकि वो ब्लॉक की तरह काम करेगा। फॉर एग्जाम्पल, कई लोगों ने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री नहीं टच किया है और मोस्टली स्टूडेंट्स ऑर्गेनिक 11th की 12th में ही जाके करते हैं, चाहे वो jee के लिए प्रिपेयर कर रहे हों या neet के लिए। अब क्यों ये बात मैं बोल रहा हूँ ये हम समझेंगे नेक्स्ट के नेक्स्ट पॉइंट फोर्थ में। अभी आते हैं पॉइंट थर्ड पे, which says attendance is not compulsory. Last days में यार class 11th में एक जगह पर जाओ, चाहे वो स्कूल हो, कोचिंग हो या ऑनलाइन बैच, एक जगह पे जाकर अपना टाइम का सही और इफेक्टिव यूज़ करो। और जो स्टूडेंट्स को एंड में बड़ा ही अच्छा, बड़ा ही अट्रैक्टिव लगता है ना शॉर्ट नोट्स, जैसे दूसरों की कॉलेज लाइफ, वो एक्चुअली होती नहीं है। तो प्लीज़ खुद से नोट्स बनाने में समय ना वेस्ट करके फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स हर स्ट्रीम के हर चैप्टर के मिल जाएंगे अपने पढ़ लक्ष्य ऐप पे। गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करो। अगर ऐप स्टोर वाले हो तो वहाँ पे नहीं है ऐप, वहाँ पे अपनी website का यूज़ करो W W dot Padh Lakshya dot com.
मस्त प्लान है।
Now let's get on to point fourth, which is take out a page. एक पेज निकालो, और मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि तुम्हें पता होना चाहिए, प्रिंट आउट होना चाहिए सामने syllabus का, जिस भी एग्जाम की तुम तैयारी कर रहे हो, चाहे वो jee हो, neet हो या अपना class 11 के फाइनल एग्जाम्स। और अब उस शीट में से जो तुमने प्रिंट आउट करा रखी है, नहीं कराई तो करा लो, देखो कि कौन कौन से चैप्टर्स बचे हैं, वो चैप्टर नोट डाउन करो उस पेज पे, और आप उसमें मार्क करो कि कौन से करने हैं। हम्म, नहीं समझ में आ रहा? यस, कौन कौन से करने हैं, क्योंकि अब टाइम कम बचा है, जो बचा है हम सब कुछ नहीं करने वाले। जो चैप्टर्स तुम्हें करने हैं वो मार्क कर लो। जैसे मैंने पहले बताया, 11th के ऑर्गेनिक में अगर तुम स्टार्ट करने जाओगे तो काफ़ी टाइम वेस्ट होगा और कुछ समझ नहीं आएगा, तो हो सके तो उसको 12th में ही करना, अभी रहने दो, बाकी चीज़ें कर लो। कैसे, ये अपने सामने देखो, यहाँ लेफ्ट से राइट तक जाओ, ये बहुत बढ़िया सीक्वेंस है, इसको डिटेल में एक्सप्लेन किया है इस वीडियो में, वीडियो लाखों लोगों ने देखी है, जाकर तुम भी देखना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Now point number fifth, realize that 99 percentile, 99% results और 9.9 CGPA, ये सब बस फ्लैशेस हैं, तुम्हें दिखाए जाते हैं। बट रियलिटी ये है कि 95 परसेंटाइल के ऊपर जितने भी बच्चे स्कोर करते हैं उसमें से 90% स्टूडेंट्स अपनी गिरते हुए class 11th को एंड में ही संभालते हैं। 50 डेज में कैसे कर सकते हो ये वीडियो जाकर देखना और नोटिफिकेशन शेयर देना कि अगली वीडियो मिस ना हो। पढ़ लक्ष्य ऐप इंस्टॉल कर, नोट्स का यूज कर, एंड then जाना, जा पढ़ ले।